Hello and welcome everyone, the online Guru में मैं SUNIL SHARMA आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का सेशन उन सभी स्टूडेंट के लिए है जो चाहे RIMC, RMS या फिर sainik school जैसे अदर एंट्रेंस एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं। आप सभी जानते हैं आपके सिलेबस में जनरल नॉलेज का एक पार्ट है जहां पे current affairs related questions regular basis पे पूछे जाते हैं। तो आज हम फर्स्ट से लेकर फिफ्टींथ ऑफ january 2024 से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs को कवर करेंगे और ऐसे ही रेगुलर सेशंस मैं आप लोगों के लिए लेकर आता हूं। इन सभी को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। और अगर आप हमारे साथ जुड़कर Online Classes के थ्रू प्रिपेयर करना चाहते हैं तो 7737653468 पर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज के फर्स्ट न्यूज़ की तरफ आगे बढ़ते हैं। आप सभी जानते हैं हर साल एक स्वच्छ सर्वेक्षण किया जाता है जिसमें इंडिया में कुछ स्पेसिफिक प्लेसेस को जो सबसे ज़्यादा क्लीनेस्ट होते हैं उन्हें अवार्ड दिया जाता है। तो यहाँ पे रिसेंटली ट्वेल्थ ऑफ जनवरी के दिन सूरत और इंदौर को कंबाइंडली क्लीनेस्ट सिटी के रूप में डिक्लेयर किया गया। अब यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ कंबाइंडली, जबकि अगर आप ध्यान दें तो इंदौर जो है वो लगातार सेवेंथ टाइम, लगातार सातवीं बार यहाँ पे फर्स्ट रैंक पे बना है। सूरत इस बार कंबाइंडली आया है। तो यहाँ पे आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा कि सूरत इंडिया के किस स्टेट में है और इंदौर इंडिया के किस स्टेट में है, आप नीचे कमेंट कीजिएगा। इन्हें 2023 का स्वच्छ सर्वेक्षण में क्लीनेस्ट सिटी के रूप में डिक्लेयर किया गया और ये अवार्ड किन्होंने दिया है? तो इंडिया की जो प्रेसिडेंट हैं द्रौपदी मुर्मू जी, इन्होंने ये अवार्ड इन्हें अवेलेबल करवाया। इतना ही नहीं, अगर हम स्टेट वाइज बात करें तो स्टेट वाइज महाराष्ट्र सबसे ज़्यादा क्लीनेस्ट था, सेकेंड नंबर पे मध्य प्रदेश और थर्ड नंबर पे छत्तीसगढ़ आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर स्मॉलर सिटीज, छोटे गांव, छोटे शहरों की बात करें तो इसमें Saswad, Lonavala and Patan top 3 places पे आपको देखने को मिले। इतना ही नहीं, एक कैटेगरी और है जहां पे कंटोनमेंट बोर्ड को शामिल किया जाता है। कंटोनमेंट बोर्ड जहां पे Military रिलेटेड एस्टैब्लिशमेंट होते हैं, तो उनमें से मऊ कंटोनमेंट बोर्ड यहाँ पे सबसे क्लीनेस्ट आपके सामने नजर आया। जबकि गंगा टाउन में ऐसे सिटीज जो गंगा के पास सिचुएटेड हैं उनमें अगर बात करें तो वाराणसी और प्रयागराज को यहाँ पे टॉप प्लेसेस पे रखा गया। जबकि सफाई कर्मचारियों के लिए सबसे सेफेस्ट सिटी कौन सी थी? चंडीगढ़ थी। तो यहाँ पे ये इतनी सारी चीजें आपको याद रखनी है। क्या 2023 के लिए स्वच्छ सर्वेक्षण किया गया, सबसे क्लीनेस्ट सिटी सूरत और इंदौर को डिक्लेयर किया गया, इंदौर लगातार सातवीं बार इस लिस्ट में आपको टॉप रैंक पे देखने को मिल रहा है। अवार्ड कौन देते हैं? तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, जो कि अभी वर्तमान में द्रौपदी मुर्मू जी हैं, इन्होंने ये अवार्ड दिया। अगर हम बात करें स्टेट वाइज तो महाराष्ट्र स्टेट जो है वो स्टेट वाइज टॉप रैंक पर आया, जबकि Madhya Pradesh and Chhattisgarh second and third number पे देखने को मिले। छोटे शहरों की बात करें, स्मॉल सिटीज की बात करें तो सासवद, लोनावला एंड पाटन टॉप थ्री पे थे। कंटोनमेंट बोर्ड में मऊ कंटोनमेंट बोर्ड यहाँ पे सबसे क्लीनेस्ट नजर आया। गंगा टाउन में वाराणसी एंड प्रयागराज थे टॉप पे। एंड सफाई कर्मचारियों के लिए जो सेफेस्ट सिटी थी वो चंडीगढ़ देखने को मिली। तो ये ना बहुत इंपॉर्टेंट है, हर साल बहुत सारे क्वेश्चंस इनमें से पूछे जाते रहे हैं। नेक्स्ट न्यूज हमारे सामने आता है, इंडियन आर्मी ने एक ऑपरेशन चलाया जिसका नाम रखा गया है ऑपरेशन सर्व शक्ति। अब ये जो ऑपरेशन सर्व शक्ति है कहाँ चलाया गया? जम्मू एंड कश्मीर में चलाया गया। पीर पंजाल माउंटेन रेंज जो है उसके दोनों तरफ चलाया गया है ताकि वहां पे जो टेररिस्ट हैं, जो आतंकवादी छुपे हुए हैं, उनका सफाया किया जा सके। बेसिकली कुछ आतंकवादी जो हैं वो राजौरी एंड पुंछ में एम्बुश करने के बाद, इंडियन आर्मीज पे अटैक करने के बाद पीर पंजाल रेंज में जा छुपे हैं, तो उन सभी को खोजने और उनका सफाया करने के लिए इंडियन आर्मी की तरफ से ऑपरेशन सर्वशक्ति चलाया गया है। अगले न्यूज़ की तरफ आगे बढ़ें तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है ये और आपको अपकमिंग एग्जाम्स में देखने को भी मिलेगा। Recently prime minister Narendra Modi ने मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक, जिसे शॉर्ट में एम टी एच एल कहा जा रहा है, ये आप यहाँ इमेज में देख पा रहे हैं, ये वो लिंक है जिसे इनॉग्रेट कर दिया है। इसे शॉर्ट में अगर कहा जाए तो अटल सेतु के रूप में भी कहा जा रहा है। ये इंडिया का सबसे लॉन्गेस्ट सी रिलेटेड ब्रिज है, सी पे बना हुआ इंडिया का सबसे बड़ा ब्रिज है। कितना लंबा है? अराउंड 21.8 किलोमीटर इसकी लेंथ यहाँ पे है। लगभग इसे बनाने में एक नहीं 17,840 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। अमाउंट आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। किन दो प्लेसेस को कनेक्ट करेगा? तो साउथ मुंबई एंड नवी मुंबई को कनेक्ट करने का ये काम करेगा। एंड इंपॉर्टेंट क्या है, पहले इन दोनों प्लेसेस पे ट्रैवल करने में 120 मिनट लगता था, लेकिन अब इस सी लिंक से आपका जो ट्रैवल टाइम है वो कम होकर सिर्फ 20 मिनट हो जाएगा, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अभी तक का इंडिया का लॉन्गेस्ट सी ब्रिज कौन सा है? अटल सेतु है, जिसका दूसरा नाम क्या है? मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक या एम टी एच एल नाम रखा गया है। अराउंड 21.8 किलोमीटर लंबा है और ये नवी मुंबई एंड साउथ मुंबई को कनेक्ट करने का काम करेगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे।
नेक्स्ट थिंग, हमारे यहाँ पे एक DRDO नाम से ऑर्गेनाइजेशन है जिसका फुल फॉर्म है defence research and development organisation. इन्होंने रिसेंटली एक नया राइफल इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के लिए जनरेट किया है, बनाया है और इसका नाम रखा गया है उग्रम। इसका नाम क्या रखा गया? उग्रम रखा गया है। और ये इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के पास जो पुरानी इंसेस राइफल थी उसे रिप्लेस करके ये नई राइफल उन्हें अवेलेबल करवाई जाएगी। तो याद रखना, DRDO ने आर्म्ड फोर्सेस के लिए नई राइफल बनाई है जिसका नाम उग्रम रखा गया है और ये इंसेस राइफल को बदल कर उसकी जगह काम में लिया जाएगा। सो, अभी तक आप सब मेरे साथ जुड़े हुए हैं, it means आपको कहीं ना कहीं ये सेशंस पसंद आ रहे हैं। एंड हमारी तरफ से ऐसे ही ऑनलाइन live classes की फैसिलिटी भी प्रोवाइड की जाती है, चाहे वो RIMC, RMS, Sainik school, Navodaya Vidyalaya, Gurukul, Oak Grove या फिर अदर एंट्रेंस रिलेटेड एग्जाम्स क्यों ना हो। तो आप हमारे साथ जुड़कर live classes के थ्रू प्रिपेयर करना चाहते हैं, अगर आप प्रिपेयर करना चाहते हैं तो 7737653468 पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो डेफिनेटली एक थम्स अप बनता है ताकि आपके लिए रेगुलर बेसिस पे ऐसे कंटेंट अवेलेबल किए जा सके। और टाइमली इन्हें देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। अगली न्यूज आती है फ्रांस के जो प्रेसिडेंट हैं इमैनुअल मैक्रों, इन्होंने क्या किया, रिसेंटली वहां की एक प्राइम मिनिस्टर थी जिनका नाम है एलिजाबेथ बॉर्न, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, रिजाइन कर दिया। तो उनकी जगह नया प्राइम मिनिस्टर कौन होगा? तो फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रॉन ने यह डिसाइड किया कि गैब्रियल एटल, जिनका आप इमेज यहां पे देख पा रहे हैं, ये अब फ्रांस के नए प्राइम मिनिस्टर के रूप में फंक्शन करेंगे। तो क्या याद रखना है, फ्रांस के प्रेसिडेंट कौन है? इमैनुअल मैक्रॉन, एंड वहां के नए प्राइम मिनिस्टर कौन होंगे? गैब्रियल एटल होंगे, जो कि एलिजाबेथ बॉर्न को रिप्लेस करने के लिए यहाँ पे सामने आए हैं। ये पहले एजुकेशन मिनिस्टर के रूप में काम कर चुके हैं। आपसे एक क्वेश्चन जरूर पूछना चाहूंगा कि फ्रांस की कैपिटल क्या है? नीचे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज, आप सभी ने नाम सुना होगा सिमलीपल काई चटनी का। ये बेसिकली रेड कलर की वीवर एंट होती है। ये एंट आप यहाँ पे इमेज में देख पा रहे हैं। इस एंट को पीस कर जो ट्राइबल पीपल हैं उड़ीसा के मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट के, वो लोग एक चटनी बनाते हैं जिसे बोला जाता है सिमलीपल कई चटनी।
ये बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन रिच कंटेंट होता है, इस वजह से इसे यूज़ किया जाता है। इसे जीआई टैग या ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग अवेलेबल किया गया है, जिसके थ्रू ये वर्ल्ड वाइड और ज़्यादा पॉपुलर होगी, इसका प्रचार प्रसार किया जा सकेगा एंड जो लोग इन्हें लेना चाहते हैं उन्हें ओरिजिनल प्रोडक्ट अवेलेबल किया जाएगा, इसलिए जीआई टैग जो है वो उपलब्ध किया जाता है। तो याद रखेंगे सिमलीपल कई चटनी जो कि रेड वीवर एंट से बनाई जाती है, ट्राइबल लोग बनाते हैं, उड़ीसा के मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट के लोग बनाते हैं, इसे रिसेंटली जीआई टैग दिया गया है। नेक्स्ट न्यूज, इंडिया और यूएई की आर्मी ने मिलकर पहली बार एक जॉइंट एक्सरसाइज किया है। बेसिकली ये ट्रेनिंग एक्सरसाइज है। पहले भी मैं आपको कई बार क्लियर कर चुका हूं कि हर बार वॉर हो जरूरी नहीं, लेकिन आपको वॉर के लिए प्रिपेयर होना चाहिए। तो उसके लिए प्रिपेयर करने का ये एक बेटर वे है कि हम लोग डिफेंस एक्सरसाइज करें। तो यहाँ पे रिसेंटली इंडियन एंड यूएई की आर्मीज ने मिलकर एक एक्सरसाइज किया जिसे नाम दिया गया डेजर्ट साइक्लोन। कहाँ पे किया गया? राजस्थान में किया गया। तो डेजर्ट साइक्लोन किन किन के बीच में? इंडिया एंड यूएई के आर्मी के बीच में। कहाँ पे? राजस्थान में ऑर्गेनाइज किया गया। नेक्स्ट न्यूज आता है most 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 important. Indian government हर पांच साल पे एक फाइनेंस कमीशन का गठन करता है। तो रिसेंटली सिक्सटींथ फाइनेंस कमीशन का गठन किया गया, जिसके हेड बनाए गए हैं अरविंद पनगड़िया जी, जो कि पहले नीति आयोग के वाइस चेयरमैन के रूप में भी काम कर चुके हैं। अब क्या करता है ये फाइनेंस कमीशन? तो देखिए, आप सभी जानते हैं government of India tax collect करती है और उस टैक्स के अमाउंट को स्टेट में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं ये फाइनेंस कमीशन की यूनियन यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास कितने पैसे जाएंगे एंड स्टेट गवर्नमेंट के पास कितने पैसे जाएंगे, उन टैक्स रेवेन्यू का बंटवारा करने का काम ये फाइनेंस कमीशन करता है। तो सिक्सटींथ फाइनेंस कमीशन का गठन किया जा चुका है। इनके हेड कौन होंगे? अरविंद पनगड़िया जी होंगे। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डेफिनेटली याद रखेंगे, अगले पांच साल तक ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे। सो स्टूडेंट, ये था हमारा आज का सेशन। आई होप आप सभी को इजीली समझ में आया हो। फिर भी अगर कोई डाउट या कोई क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और ऐसे ही रेगुलर एंड इंफॉर्मेटिव सेशन देखने के लिए आप हमें वेरियस प्लेटफॉर्म पे फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप मेरे साथ जुड़कर live classes के थ्रू प्रिपेयर करना चाहते हैं तो नंबर आपकी स्क्रीन पे है। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।